नमस्कार यो खबर भीत्र को खबर हो रमा सारूज ओवरे दर्शक ब्रिंद लोट स्चेडिंग को त्यो समय तपाएं हमी एक पटक सम्झेंता ती अध्यार रात हरूले हमरो दैनिक जीबन होस या वेवसाईक जीबन तहस नहस बनायको कुरा किनन होस जुन पिडा अजई पनी तपाएं हमरो दिल दिमाग में भुनू परछा आम जलताले अध्यारोमा रात बिताई रहदा भने केही तिस्ता मानिस हरूले जलमल्ल उज्यालोमा जीबन जीव थे लाखाउलाई मारे रा केही उद्योगी नामधारीले तपाएं हमिलाई अध्यारोमाई बाचन विबस बनायरे विद्धूत सुबिदाल लिन्थे डेडिकेडेट फिडर ट्रंक लाइन का नामबा तरा तिनाई मानिस हरूले प्रिम्याम सुल्क लागने विद्धूत सेवाको महासुल तिर्दैनाउ भन्दै धमक्याई रहे का छन। करिब 35 अरवाको विद्धूत महासुल तिर्दैनाउ भन्नेती ठाग उद्योगी हरू पको हुन। तिनी हरको सम्पूला नाली बेली देखाउने छाउं आजाको खबर भीत्रको खबर माँ नामुद उद्योगी हरुले देडिकेटेड फिडर र ट्रंक लाइन को सुविदा लिएका तिये उसो भाए के हो ता डेडिकेड़ फिडर रा ट्रंक लाइन भाने को जसको सुबिदा ती मानिस हरूले लिएका थिये विध्यूत प्रादे करणले ती केही सिमीत उद्योगी अरू को उद्योग का लागी भन्दई एस तो बेवस्था गरे को थियो लोड सेडिंग को चर को मार आम जनाताले खेपी राहे को बेला उनी हरूले इस तो सुबिदा पाये का थिये की जसले जनातालाई अध्यारो में राक तेरा भाये पनी केही उद्योगी हरूलाई दिये को थियो शुबिदा डेडिकेट फिडर राट प्रंक लाइन को बिवस्था इस तो थियो योहेर नहोस जती बेला इस तो समय थियो तेती बेला यो देश अध्यारो में थियो जल सरोत को धनी देश पनेर गीत गाये पनी अध्यारो में बस्था थियो नेपाली हरूको इस तो विकराल अबस्था मा उध्योग चलाउना भंदै प्राधिकरण ले इस तो सुबिदा दियो को सुबिदा हो डेडिकेट रा ट्रंक लाइन उध्योगी बेवसाई हरूको आग्रहलाई स्विकार्दै सरकार ले नियमित बत्तिको प्रभंद गरेको थियो 2017 कातिक तिरको समाय हो तेती बेला नेपाल विद्धूत प्राधिकरण को प्रणाली बाट डेडिकेटेड फिडर मार्फत नीरंतर विद्धूत लिना पाउने नितिगत विवस्था गरियो विद्धूत को अभाब मा पेट्रोलियम पदार्थको बिकल्प थिये न र भाय न पनी उद्ध्योक संचालन को लागी यो निक्केई महंगो थियो उर्जाकै कारण लागत बड़े पची महंगी पनी बड़ेो एही मर्मलाई बुजेर एस्तो सुविदा दिये को हो उद्ध्योकी हरूलाई 2021 माक पंद्र गते डेडिकेडेट विद्धूत शिवालिना चाहाने का लागी दीने विशेमा और देन तथा माबदंड बनाई सिफारिस गरिये को थियो तिसका लागी मनोज कुमार मिश्र को समेज अकत्तो मा तीन सदस्चिय समिती समेथ गठन भाय को थियो समिती को प्रतिवेदन अनुशार मिती 2022 असार बारगते प्राधिकरनले सत क्रतिसत प्रीमियम फपेर लिना चाहाने उद्योग लाई डेडिकेड लाइन दिना निडाय गरियो तर दर रेट विद्धूत महसुल निर्धारन अयोग बाठ स्विकरित उनुपर्नेत क्यो अयोगली 2022 पुष्मा डेडिकेड लाइन को लागी प्राधिकरनले सिफारिस गरेको रेटलाई स्विकरित गरिदियो स्विकरित संगई टियोडी को मिटर अनुषार 24 घंटाने बत्ती पायेको प्रमाड अनुषार बिल भुप्तानी हुने विचे उल्लेक गरियो नाम चलेका उद्योगरुले इस्तो सुबिदालिये प्रारम्भमा बिल तिरेका उनिहरुले विच्तारई अनेकन बहाना गर्दै बिल भुप्तानी गर्दैने वु भंदै कहिले सरकार को दैलोता कहिले अदलत को धोका सहार नी करेके हुन डेडिकेट फिडर भनेको बिद्धूत को सब इस्टेशन बाटा छुट्टेई तार लियाए रा कुने ग्रहाक लाई बिद्धूत आपूर्ति गर्नो हो इस्तो फिडर मा लोडशेडिंग का बेलापनी नीरंतर बिद्धूत आपूर्ति गर्ने सुबिदा हन्थियो येउटा लाईन बाटा लोडशेडिंग मुदा अरको बाटा बिद्धूत आपूर्ति गर्ना सकिन्था ट्रॉंक लाईन मारफत चाहीं चोबिशाई घंटा बिजूली आउने प्रशारन लाईन बाटा ये द्योग मा तार पाने रा ये द्योग भीत्रने टांसफर्मर राखे रा बिजूली घंचा विगत्मा नेपाल मा बिभिन्न समय मा लोडशेडिंग हुने गरेको मा देडिकेटेड फिदर्ला ट्रॉंक लाईन का माधिमबाट सिह दर्बार लगायत महत्तुपन सरकारी कारेलाय हरू शुरक्षा संगा संबन्दित कारेलाय हरू अस्पताल टेलिकम का टावर हरू लगायत मा नियमित विदूद आपूर्टी घर ने गरिंथ्यो विराटनगर दुवही विर्गंज पतलाया लगायत का करीडोर का चेही उद्योग हरू ले पनी फ्रॉंक लाईन बाट विदूद जोडेरा प्रयोग गर्दया आकटी दुईसे अंठानब्बे उटा ग्रहाक लाई विदूद प्राधिकरण ले देडिकेटेड र फिडर फ्रॉंक लाइन बाट विदूद जीएक ट्यू इँ उद्योग र सिंह दर्बार लगायत मा उज्यालों हुदा आम जनाता अध्यारों माई बस्थे बरसों उसम्मा उर्धी जारी गर्यो तब उद्योगी हरू महसुल नतिर्णे योजनामा लागे। अधलत बाट जिल्ला परेका उनिहरू सरकार दल का नेतालाई भेटेरा हार गोहार गरीर है काछन। गुंडा नायके कुख्यात अफर आधिलाई आम माफे दियेको सरकारले इन उद्योगी हरूलाई पनी छूट नदेला भन्ना चाहीं सकिन्द। किन्द। तिनकी इने नामुद उद्योगी ले दल को पाटी कारेलाई रचुनाव खर्चको प्रवंद गर्नी करता छन। पाटी चलावना उनिहरूले लगायको गुंड तिर्ना सबै दल हरूके सलहामा सरकारले इन नामुद उद्योगी हरूलाई मासुल मिनाहा गरिडियो भने पनी आफ्चर दिये नमाने पुंचा। दर्शक ब्रिंद डेडिकेटेड फिडर रा ट्रंक लाइन का नाम्मा विधूद सुविदा लियेका मानिश हरूप जसले आफुलाई यो देशकाई नामुद उद्योगी वैंकर्ष रा वैवसाई ठांचन। तिने मानिश जो हुन जसले नककली भ्याट बिलमा घोस या कोरोना को बेला थर्मलगन को अबईद व्यापार गर्थे। किर्शी का नाम्मा अरभव अनुदान कुम्ल्याई रा किर्शकलाई मर्न न बास्न विवस बनाया का थी। अहिली पनी उनी अरुको करतूत उस्तेई छा। सत्ता रा सक्तिलाई धमक्याय रा अबईद संपती कमाय का हरु हुन। जसले डेडिकेट फिडर रा ट्रंक लाइन को सुबिदा लिये रा अरभवव महासुल न तिरने धमकी दिये का छा। महासुल न तिरने भन्दै धमकी दिये का हरुको बक्याउता रकम कती छा। तो देखाऊने छा। तर एकेचिन को विश्राम पची। दर्शक भ्रिंद पक्काई पनी यो देश को जे जस्तो हालत अहिले भायको छा। एस्तो अबस्थामा पुर्याउने इनेई मानिस हरु हुन। जसले राज्येबाट लाब जती धेराई लियेका छन। उती धेराई राज्यलाई ठगने गरेका छन। इने इठाग हरुले दल र तिनका नेतालाई रिजाउने र सक्ति केंद्रको दुरूपयोग गरेरा अकूत दन आर्जन र संपती थुपार्ने गरेका छन। नेपाल बसाईको तिन पुष्टा पनी नपुगेका उनिहरु देश कई धनाद्डे कहलियेका छन। एउटा लोटा बकेरा आयेका इस समुहा अरू महल भित्र सुनको पलांग मा निदाउनी हैस्यत मा पुगे। हरेक प्रकरण मा उनिहरु नम उचियेको सायदे होला। तई पनी उनिहरु आपुलाई ठूला उद्योगी को भुंकार गरदै देश माथी घात गरी रहेका छन। अरबाउं कर चली देख्की विध्धूत महासुल तिर्दैनाव भंदै हार गुहार मागी रायका उनिहरुले नेपाल विध्धूत प्रादी करण को डेडिकेटेड फिडर रा ट्रंक लाइन बापात को महासुल सुलका को बिबरण यस्तोचा युहेर नहुस। तपाई हमी अंधाकार मा बस्यों हर एक दिन लोट सेडिंग को ताली का हमिलाई हात मा थमाईयो। हमीले अध्यारा रात हरु विताउन बाद्य हुदा कही सिमित उध्योगी हरुले विध्धूतमा मस्ति गरे। जनता मारे रा दिये को डेडिकेटेड रा ट्रंक लाइन को सुभिदा लिये बापात तीरेनन पैसा उनिहरुले। अब कुस्तों समाने तो वेलामा दिनन उता पर्षान नाही उदोगी अरलाई। ये उध्योगी अध्योगी ने अठारा गंटा लोडशेडिक अरह उदोगी जेरो उन्नू बाने को तो प्रोड़क्शन हाई उन्ज़ अमेले एवडा 10 रुपयां को सामनला तो सत्ता अरु प्रोड़की नाही उन्ज़ पाइदा होनी। तर क्यों होनू परे पने जश्यरी मुने ला दिये पने तो इलेक्रिशिटी को चार्ज त थिर दिनू परे उन्ज़ परें तो उन्हार ले पने अहनारा तो फेर जन्ता को करपड़ उठाको कुरावन। अविल् Bowl तो फिर तो इसे अच्अ के कुम लेक्रिश्व देशयरी मुने आला तो इमांत रिता आता होन। वहाँ नीजी शेतर आले सोचनों बरने मुझा तोर तेता पटीको आस्पेक्ट बढ़ाची मुँँ आले एरे जस्तों लागतेने माला है सुविदा लिये रा एसरी पैसा नतिरने उनिहरुको 2003 देखी, 2006 अशार सम्मको डेडिकेटेट रा ट्रंक लाइन बापत को 15 अर्वा 23 करोड रुपया तिरना बाकी थियो करीब 5 बर्ष अगी को तियो बक्याउता हो जुन बक्याउता बढ़े रा अहिले प्राधी करण को बक्याउता जण्डई 35 अर्वा रुपया फुगेको छा आर्थीक बर्ष दुहेजार शायतर सतत्तर मा 22 अर्वा बड़ी बक्याउता थियो दुई अर्वा 15 करोड रुपया बक्याउता हरेक बर्ष थापियेको देखिन छा देडिकेडेड तथा ट्रंक लाइन को बक्याउता नतिरनी हरुको सुची निक्कैला आमो छा जहां उनन 58 अध्योगहरु रहे काचन ती अध्योगहरु मध्येका नामोद रा नाम चलेका इंध्योगहरु हुन जसले एती ठूलो रकम विधूत प्राधिकरनलाई बुझाय का चैनन जगदंबा स्टील तीन अर्ब 25 करोड रुपया विधूत महसुल नतिरने एउटा उध्योगह जगदंबा स्टील जसको विज्यापन एस्तो छकी साचीके जगदंबाले नही यो देश बनाव दैछा देश लाई जोड़ दैछा पुझको यो सस्तो विज्यापन का भित्री कर्तुत हरु भने अनेकन छन देश बनावने जगदंबाले विधूत प्राधिकरणलाई डेडिकेटेड रा ट्रंक लाईन को सुविदा लिये बापत महसुल तिरेको छैना जसको वक्यवत मात्रै तीन अर्ब तेईच करोड उपया छा सिमरा इस्तित जगदंबा इस्तिल संग मात्रै तीन अर्ब तेईच करोड उपया असुलन बागी छा प्राधिकरणले ट्रंक लाईन बाट अप विधूत सुविदा लियेको जगदंबा इस्तिलले दोहेजार तिरहत्तर साल भदोग देखी 2017 साल असार सम्मामा जडिवान सहित उक्त रकम होगतान गरना बाकी देखीएको हो विधूत प्राधिकरण को बोड वैठकले निडाय गरी उक्त बाक्यवता उद्योगी अरुसंग उठाउने निडाय गरे पची इस्तो कमपनी हो जसले पौँने दू अर्भा को बग्यवता तिरेको छाइणा इतहरी स्थीत, रिलाइण्च स्पिनिंग मिल्ले विधूत महासूल को बग्यवता तिर्नू परने रकम पौँने दू अर्बा पुगेको हो एक अर्वा 61 करोड रूपयां बिल रकम और 14 करोड रूपयां जरिवाना सहीत पौणे दुई अर्वा पोगे को हो। प्रयोग नगरे को विध्युत महसुल को रकम तिरन नसकने भंदै उद्योग जिल्ला अदलत्मा मुद्धा दायर गरे को छियो। पनी उसले प्राधिकरणलाई महसुल नतिरने भंदै अनेकन बहाना बाजी गर्दै आयकोछ। प्राधिकरणलाई धंकायर अदलत्को सहारामा करीव एक अर्वा मिनाहा गराउने उसको दाउ देखिन्छ। मारूती सिमेंटले बक्योता रकम तिरनुपने दावी गर्दै विद्यूत प्राधिकरण विरुद्धा अदलत्मा मुद्धा दायर गरे को छियो। गोराही सिमेंटको एक अर्वा बड़ी। सक्तिरा सत्तालाई फकायर या धंकायर अवसर लिने अर्को उध्योग हो गोराही सिमेंट। इस्थानीय संग सही बिवाद मा फस्दै आएको यो उध्योग विद्यूत प्राधिकरण ले महासुल नत्तिरने थाग उध्योग हो। दाउंको गोराही मा रहेको गोराही सिमेंट उध्योग ले लामु समए देखीको विद्यूत बक्योटा तिरेको छैना। उद्योग को नाम्मा अहिले एक अर्वा 13 करोड रूपयां विद्धूत बक्याउता बांकी छा पटक पटक बक्याउता तिरना नर्देशन दिये पनी उद्योग ले बक्याउता रकम भोगतानी गरना अटेरी घरी जाहे कुछा बिर्गंच पतलाईया अउदोगी करिडोर का 6 उद्योग जसले 4 अर्व 40 करोड बक्याउता तिरना बांकी छा तेस्तेई पतलाईया विर्गंच अउधोगिक करिडोर का छा ओटा ठुला उद्योगले विद्धूत महसुल बापत को चार और और चालिस करोड भंदा बड़ी रकम नेपाल विद्धूत प्राधिकरण लाई भुदाउन बांकी देखी कुछा। केता गरियो तेती वेला बक्योटा तिर्णा चाडेरा इउधोग हरू अदालत गायके दिये। केता प्राधिकरण बांकी देखी कुछा। एदी उनिहरुमा अली कती पनी लाज सरम गुंठ्य भने एती थूलो रकम करीब पांच बर्ष देखी बक्योटा मुने धिये न बला। अदालतली समेत डेडिकेटेड फिडर ट्रंक लाइन बापत को सुलक बुजाउनू भनने आदेश दिये पनी उनिहरु प्रमाड लेव बंदै उल्टेई प्राधिकरणलाई भमक्याई रहे काछा। एदी तपणाई हमिले बिद्रूत को मासुल समय में नतिरनी हो भने भोली का मितिमा हम्रोग बिजुली काटिन छा। तर इसो घोर्षित थुला उद्योगी हरुले पांच पांच बर्ष अगीको बक्योटा तिरदैनाव भन्दै रुआबासी गरी रहे का छा। मासुल बापत को सुलक नतिरनी बहानाबाजी गर्दै रुआबासी गर्ने ठाग उद्योगी हरु को कहुन। तो देखाऊने छाऊं तर एकेशिन को बिश्राम पछी। दर्षक ब्रिंद भनिन्छानी जो चोर उसाई को ठुलो सोर। आज उनेही विद्धूत महसुल नतिरने उद्योगी का मालिक हरुको सोर निक्कई चर्को छा। पुइंटीस अर्बा पुगेको तेती ठुलो महसुल तेसाई चर्को सोर बाटा ठाम्थूम पार्ने उनीहरुको कुचेश्टा देखी छा। जनता आले लोट्शेडिंग को मार खेपलू पर्योते ती बिला। जनता अध्यारोमाई बसन बिवस भय। जनता मारेला इमानिस हरुले विद्धूत उपभोग गरे मत जाले। तरह एही बिद्धूत उपभोग गरे को सुलका तिर्दिना भंदै अनेक अनेक वित्वंडा मत्चाई रहेका छन। लास सरम गिन सब्बै सब्बै पचायरा ती मानिस हरु वने इमुन युहेर्ण होस। अन। इम मानिस हुन सहिल अग्रवाल जगदंबा इस्टिल को मालिक हुन उनी आफुलाई ठुलो ज्योगी दावी गर्डे इम मानिस विवादित पात्र हुन। जनता अध्यारोमा बस्न बाद्धे भाय का बिला विजुली उपयोग गर्ने इम मानिस ले संचालन गरेको जगदंबा इस्टिल ले विद्धूत प्राधिकरनलाई तीन अर्ब तैस करोड बकेवता तिर्नुछा। जनता अर्ब तैस करोड बस्न बाद्धे भाय का बिला विद्धूत प्राधिकरनलाई प्राधिकरनलाई महसुल तिर्दैनौ बन्दै आये का छन। सरकार लाई धमक्याउदे आये का इम मुरार कर भनिने मानिस ले अर्गा खाची मा उद्ध्योक संचालन गर्दे आये का छन। प्राधिकरनलाट डेडिकेटेड रट्रंक लाईन को सुबिदा लिये का थिये। सरकारी सहुलियत रशुबिदा लिये पनी पईसा तिर्दैनौ वंदै कहिले अदालत कहिले सरकार को दैलो जहार नमै पल्लीन छन इम मानिस। इम मानिस हुन नेपाल का चर्चित उद्ध्योकी तथा बैंक संचालक पवन गोल्यान। इम मानिस एनमबी बैंक का अध्यक्चे समेथ भायका उनको रिलाइन्स ले बिधूत प्राधिकरनलाई महसुल तिरेको छैन। क्रिशी अनुदानमा समेथ हाथ हलेरा बिवादमा तानियेका इम मानिस। तेस्ता धनाध्ये बेक्ति हुन जसले सत्तार सक्तिको आडमा राज्येबाटा धेरे अबसर निदे आयका चन। दिन पुस्ता पनी नभायका इम मानिस ले उद्योग व्यापार बैंकिंग छेत्रा खबजा गरेका छन। उनका सारथी महस पोक्रेल पबन गोलियान को भोलीमा लोली मिलाउँ दै। विदूत हपत न गरेकाले पईसा नतिरने दमकी दिन चान। युपनी है लोस्त पनी है अले आख स्थे लुपना में पुद करते हमा गरंग कीम दोलाओन से लुपनान की का पताले पूलाओके बातारी का टीम दोशा में थिंगभिसा बदाएका प युपनी है विखके, ह flu वाय रहा कैक् faktock रिलायन्स का इदोस्त्रों तहका मालिक को अभिभेक्टि बाटा थाहा हुन्छा कि उनिहरुमा कुने लाज सरम र हिन्नता बोध छाईना बरु राज्जेलाई धमक्याय रा लुट को साम्राज्ये बिस्तार गर्नमाई उद्दध देखिन छन। रुवाबासी गरी रहका छन। मासुल नतिरने भन्दध कहिले अदलत्त कहिले सरकार को दोईलो चाहारेका इद्ध्योगी हरुलाई उल्टै बचाव कर्छन। उद्ध्योग परिश्ण का अध्यक्ष्य राजेस अग्रवाल योहर्नुहुर्स। परिश्ण का अध्यमुर्सी मुद्द देखिन फ्रवाबिश्ण का अध्यक्ष्य राजेस अधिन मुद्ध देखिनní से अध्यक्ष्य राजेसन। ततकालेन विद्धुत का मानिस रा उध्योगी हरुको मिली भगतमा एस्तो सुविदा दिलाईयो। जस्माट सुलक असुलला महने एती बेला प्राधिकरण को पसीना छुटे कुछा। तै पनी प्राधिकरण ले सरकार लाई देखायरा करीब 35 अर्ब असुलली गर्नु भनेको अरको ठुलो दलबिदुत आयोजना संपन्न गर्न सकीन्छा। तर इउध्योगी हरु पईशारा पाउर देखायरा प्राधिकरण लाई गलाउने दाउमा देखीन्छान। सत्तार सक्तिको घुर्की लगायरा देश डुबाउने यो ब्रस्टाचार हो भन्छन नागरिक अगवा किदार खणका। तियो फटाई मत्यी होईना तियो तो पाउने हो दुरु पहेगने हो उन्हार को चे एकी सिम्ली अप्रस्टाचार अनिमित्ता नहीं हो गुंडा करदीनी हो बिधूत्स प्रयोग गर्ने सुविधा लिने तारा सो शारा नागरिक अरु तियो वेलामा अधिहारूमा बाचि अरुको अन्सासन बाईर को खुरावी अन्सासन ही नु तेसमा तो मन लाग च सा यो एफएन सीजी आ चैम्पर आप कामर्शर लेपनी विरुत गर्नों उन्च उसा उसो तो मन लाग देना गर्नो यदी गर्णो खोजी बनी तियो दुरु पहेगौ तिया फसे ले दुरु इदी इचे बेवसाई प्रतिटान अले आपनु जिम्मिवारी अंत्रकत आपनु नाफा कमा कोचे आपनु गाड़ा जेती ओरला देखार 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 थे भाए न तिसकान तियो तिर न पड़चे हो नागरिक अगवा किदार खड़काले भने जाई राजजे ठगने नियोजित चाला माला होयो एसते नियत राखेरा मसुल ठगने अरको मानिस हुन मारुती सिमेंट का संचालक नंदकिसोर राठी इस उध्योग का इमानिस हरूले विद्धूत राधिकरण को महसुल तीरे का चैनन इस उध्योग को नाममा अहिले एक अर्ब तेरा करो रूपयां विद्धूत बख्या उता छा आईप्योग कोलेरा चरम विबाद मा आयेको इस उध्योग का माली खरू एती बिला महसुल नतिरने गरी सरकार को दयलो चाहारी डायका छान देशको मेर्यो दंडा मानीने को जोग छेत्रमा देखियेको बदमासिमा सरकार नहीं दोश्ची सभन्चन अर्थवीत ज्यानेंद्र अधिकारी बास्तमा यो राजनितिक इस्टांड बात जस्तो पहन लाक्षमालाई है नो तो बला किनोने कुने टायम मा उँआ आर लाई जुन डेडिकेटेड फिडर दी रहाएको थियो पहले देखियो आर को काटेगो थिये नो अधिले आर काटिनू माची सपई जाना मिलेगो गी ज अधाला होनुचा साहिद जितला अधालाथ उच्छा अधालाथ अधापास साहिद सर्बचमा काइमु दालाथ अधालाथ लेक्ये मनु बरे बंदा है एती देरे मांचेको रोजुरोटे गोगूराचा यो तो इस्टे अधर नोया उन जल सम्मा को लागी विदूत नकाटन अधाल आज साहिद जितला अधालाथ अधाला उन खमी साहिदा है और मिलाठे न बतालाथ णिम्हादा अधाम पेतलाथ को सफीना बनितला बामीने क्माताथ whereas किद नहीं उन बताला ब्रेय को ता सबछा है वह बादिकाला आक आशल्यत्यकन काती चाहिद अधाला फिदूत पर देने भीतिए के हुँचा अम्रोट इलेक्टिसीटी कंटीनिव जानचा। और कईली सम्मक लागी स्टे अटर बन्दा अखेरी डिसीजन ना हुँचेल सम्मक लागी बने रहा हुचा। अरकोछीजन देना हुँचा, अदालात मानक हुचा अदालात में जाना को 10-15 पर्षा पीषाधी हुचा। अब 15 पर्षा पीषाधी अधिया को यह अमांण ते चैसे अरे 20 खरब पक्या पुगे पनि क्या वाई था तो अनि मिला अईरा थोरे अमाउन्ड मा, पांच करब जती तीर नहीं बांच उनुची पचिक 10 परस पिचाडी पंद 12 परस पिचाडी यह कुरा कंटीनु होदे जांच तिर तो बेल आमा कथी तिरो लगाई छा तो मन्दा पांच खरब जदी अथा पांच खरब जदी अथा थोरे नो मिननल अमाउंड तिरो लाई छो अनुची यह सप़े जाने मिले रहो गाटा को सलाए भए तो अमिले तिरेको टाक्स पड़ूत पादित बिजोलीला गाटा पायोंगे गाटा कोसला पायो यह देशला गाटा होंच यह गुरा हुँंच पाछे इसमा कुरे नया कुरा हुँद देन यो गुरा जोस्त वाक्स मालाइचे पक्के पनी अर्थवेद अधिकारी ले भने जस्ताई राज्जे मा बसने हरु को निकम मा पन के कारण यो देश मा संकट निम्किये को छा। उनी हरु के नालाई की पन को फाइदा उठाए रा एसता सिमित समुहले यो देश दोहन गरी रहे क्या छाना। दर्शक ब्रेंद इमानी सरु ती हुन जसले यो राज्ये बाट प्रभा हुने धेरई सुविदा लिन्छन। 17 र सक्ति को पहुँचमा रहे का उनी हरु ले जत्ती धेरई अबसर र शुविदा लिन्छन। उत्ती धेरई यो राज्ये लाई धगने गरेका छन। प्रचक्छे होस या अअप्रचक्छे रुपमा उनी हरु ले राज्ये लूटी रहेका छन। पचिलो समय विद्धुत प्राधी करनले विद्धुत लाइन काटे पची उनिहरुको रुवाबासी तली रहेको छाई तिगिला योटा उद्ध्योगी को धर्मा पनी निर्भाह करना ना सकने को इन नामुद उद्ध्योगी हरुले नेतालाई प्रभाबमा पारेरा आपनो बेध्धर्मा छिपाउना कोशिश गरी रहेका छन आर्थिक अपराद का बिभिन्ना स्रिंखला हरुमा समेत पटक पटक जोडिये का इनिस हरुलाई सरकार ले बिद्धूत मासुलमा मिनाहा गरे दियो भने जनाताले पनी बिद्धूत मासुल तिर्दैनाउ भने रा अंदोलन गरे भने मिनाहा उन्चता सरकार हाउस्ता आदलाई एती नहीं, भली आरको खास विशायलियेरा उपस्थी धोने छाउं, खबर भीत्रको खबर का लागी धेरदेई रहनु होला एविनीउत खबर, नमस्कार